अब बात pakistan से Rahul Gandhi को मिले सपोर्ट की, जिसकी वजह से हिंदुस्तान में सियासी घमासान शुरू हो गया है। pakistan के साबिक मिनिस्टर fawad चौधरी ने Rahul Gandhi के सपोर्ट में सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर की है, जिसके बाद bjp congress पर हमलावर हो गई है। और तो और पीएम मोदी ने भी congress पर pakistan से पार्टनरशिप का इल्जाम लगा दिया। आखिर क्या है पूरा मामला, देखिए इस रिपोर्ट में।
pakistan और congress की ये पार्टनरशिप अब पूरी तरह एक्सपोज हो गई है।
लोकसभा चुनाव के तीसरे मरहले से पहले आखिरकार चुनावी कैंपेन में pakistan की एंट्री हो ही गई। pakistan के साबिक वजीर fawad चौधरी ने सोशल मीडिया पर congress नेता Rahul Gandhi के सपोर्ट में पोस्ट क्या किया, bjp ने राहुल और congress पर हमला शुरू कर दिया। सवाल उठ रहे हैं कि क्या congress के साथ pakistan का हाथ। सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि fawad चौधरी ने अपने सोशल मीडिया पोस्ट में ऐसा क्या लिख दिया कि congress के लिए गले की फांस बन गई और अब bjp हमलावर हो गई है। दरअसल fawad चौधरी ने Rahul Gandhi के सपोर्ट में एक पोस्ट किया। fawad ने Rahul Gandhi की तकरीर का हिस्सा शेयर किया और उनकी तारीफ करते हुए राहुल ऑन फायर लिखा। खास बात यह है कि इस तकरीर में Rahul गांधी पीएम मोदी पर तनकीद कर रहे हैं। बस फिर क्या था, bjp को बैठे बिठाए congress पर निशाना साधने का मौका मिल गया। गुजरात के आनंद में अपनी चुनावी रैली के दौरान पीएम मोदी ने भी fawad चौधरी के इस पोस्ट का जिक्र करते हुए congress और pakistan की पार्टनरशिप का इल्जाम लगाया।
शहजादे को प्रधानमंत्री बनाने के लिए pakistan उतावला है और हम तो जानते ही है congress तो pakistan की मुरीदी है। pakistan और congress की ये पार्टनरशिप अब पूरी तरह एक्सपोज हो गई है।
पीएम मोदी ने Rahul Gandhi पर fawad के पोस्ट के बहाने congress पर सीधे-सीधे pakistan से साठगांठ का इल्जाम लगाया, तो वहीं Rahul Gandhi ने इस मुद्दे पर बोलने के बदले पीएम मोदी से प्रज्वल रेवन्ना के सेक्स स्कैंडल पर जवाब मांगा।
सबसे बड़ा इशू, अ, ये जो यहाँ पे जो रेवन्ना केस है ना, जिसको पीएम ने एंडोर्स किया है, जिसने मैस रेप किया है, 400 महिलाओं का मैस रेप किया है, उसका जवाब और उसकी माफी प्रधानमंत्री मांगे।
fawad चौधरी के सवाल पर राहुल ने तो जवाब नहीं दिया, मगर bjp के नेता जरूर पूछ रहे हैं कि आखिर भारत के खिलाफ जहर उगलने वाला पाकिस्तानी नेता राहुल को सपोर्ट क्यों कर रहा है। वहीं congress भी पीएम मोदी पर पलटवार करने से पीछे नहीं हट रही है और pakistan पर बयानबाजी को चुनावी मुद्दे से भटकाने का इल्जाम लगा रही है।
pakistan के साथ क्या रिश्ता है कि आज pakistan भारत के चुनाव में एंट्री करने की कोशिश कर रहा है, इंटरवीन करने की कोशिश कर रहा है और congress पार्टी के लोग ऐसे pakistan का समर्थन ले रहे हैं।
प्रधानमंत्री के Nawaz Sharif के साथ बहुत अच्छे रिश्ते हैं और इसीलिए ये बयान आया है ताकि इस बयान को हमारे प्रधानमंत्री एक्सप्लॉइट करने की कोशिश कर सकें।
वजह जो भी हो, मगर इतना जरूर है कि इमरान खान सरकार में वजीर रहे फ़वाद चौधरी ने congress को बीच चुनाव में फंसा जरूर दिया है और bjp भी इस मौके को भुनाने में कोई कसर नहीं छोड़ रही है। वहीं congress के सपोर्ट ग्रुप इस मुद्दे पर डैमेज कंट्रोल करते नजर आ रहे हैं।
pakistan के मंत्री ने मोदी जी भी, की भी तारीफ करते हैं ना, आप <clears throat> उसमें भारत pakistan मत करिए।
लोकसभा के तीसरे मरहले के चुनाव में फिलहाल पांच दिन का वक्त बचा है और मौजूदा हालात से साफ है कि मंगलसूत्र विरासत और मुस्लिम रिजर्वेशन के बाद अब चुनावी रैलियों में pakistan का मुद्दा गूंजने वाला है। Bureau report, Salaam TV.